नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं विवेक कुमार। Crime ki kahani के नए एपिसोड में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। कहानी में आगे बढ़ने से पहले कृपया Crime ki kahani चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। गांवों में दिनचर्या अमूमन अल सुबह ही शुरू हो जाती है। अंबेडकर नगर माजरा गांव में भी लोग सुबह उठकर अपने काम में जुटना शुरू हो गए थे, लेकिन उस सुबह का आगाज अच्छा नहीं हुआ क्योंकि गांव के ही सईद अहमद के घर से रोने पीटने की आवाजें आने लगी थीं। सईद के परिवार में पत्नी शकीला 50 वर्ष, तीन बेटियां रजिया 20 वर्ष, सुल्ताना 18 वर्ष, शबाना 15 वर्ष और दो बेटे दिलशाद व शमशाद थे। शमशाद बाहर नौकरी करता था जबकि दूसरा बेटा दिलशाद अपनी पत्नी नसरीन के साथ इसी घर में बने दूसरे कमरे में रहता था। रोने की आवाज़ें सुनकर लोग दौड़कर सईद के घर की तरफ पहुंचे तो वहां का मंजर खौफनाक था। यह देखकर हर किसी के पैरों तले से जमीन खिसक गई। लोगों ने जो कुछ देखा वह उनकी कल्पनाओं से जुदा था। एक कमरे में शकीला व उसकी दो बेटियां रजिया व शबाना खून से लहूलुहान मृत पड़ी थीं, जबकि सुल्ताना कराह रही थी। सईद का वहां कुछ पता नहीं था। लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दिया। यह दिल दहला देने वाली घटना उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले के शिकारपुर थाना क्षेत्र के गांव अंबेडकर नगर माजरा में 3 मार्च 2021 की देर रात हुई थी। दिन निकलते ही तिहरे हत्याकांड की सूचना से पुलिस विभाग में भी हड़कंप मच गया। थाना प्रभारी सुभाष सिंह मौके पर पहुंचे। वारदात की सूचना मिलने पर SSP Santosh Singh, SP crime Kamlesh Bahadur व सीओ गोपाल सिंह भी वहां आ पहुंचे। पुलिस ने मौका मुआयना किया। मृतकाओं के सिर पर किसी भारी वस्तु से प्रहार किए गए थे। घर में लूटपाट भी नहीं हुई थी। पुलिस की नज़र वहां पड़े एक हथौड़े पर गई, उस पर खून लगा था। पहली नज़र में पुलिस समझ गई कि उसी हथौड़े से हत्याएं की गई हैं। पुलिस ने सबसे पहले घायल सुल्ताना को अस्पताल पहुंचाया। हैरानी की बात यह थी कि घर या आस-पड़ोस में किसी को वारदात का पता तक नहीं चला था। घटना का पता सबसे पहले सईद की बहू नसरीन को चला था। पुलिस ने उससे पूछताछ की तो उसने बताया, सर मैं हर रोज की तरह सुबह सोकर उठी तो अम्मी जान के कमरे से कराहने की आवाज़ आ रही थी। मैं उस तरफ पहुंची तो अम्मी व मेरी ननद इस हालत में पड़े थे। यह देखकर मेरी चीख निकल गई। मैंने पड़ोस में अपनी ददिया सास संतों को दौड़कर बुलाया, फिर गांव वाले आ गए। पुलिस ने उसके बयान को गंभीरता से सुनकर नोट कर लिया। नसरीन के बयानों में सच्चाई थी।
शक सईद पर था क्योंकि वह लापता था। सबसे बड़ा सवाल यह था कि यदि हत्याएं वाकई सईद ने की थीं तो फिर इसकी आखिर क्या वजह थी। बहरहाल पुलिस ने मौके पर कार्रवाई पूरी कर सभी शव पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिए। हत्याओं में इस्तेमाल हथौड़े को कब्जे में लिया। सईद के खिलाफ उसके बेटे शमशाद की तहरीर पर मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस सईद की तलाश में जुट गई, लेकिन अगले कई दिनों तक भी उसका कोई पता नहीं चल सका। हत्याओं की असल वजह से पर्दा उठाने वाला एक सईद ही था जो फरार था। पुलिस टीमें सईद की तलाश में लगी हुई थीं। उसकी नाते रिश्तेदारियों में भी दबिशें दी गईं। सईद का पता नहीं चला तो पुलिस ने उसके ऊपर पच्चीस हजार रुपये का इनाम घोषित कर दिया। उधर सईद की घायल बेटी सुल्ताना खतरे से बाहर आ चुकी थी। सईद पुलिस के लिए एक तरह से चुनौती बन चुका था। इस बीच पुलिस को पता चला कि सईद पहले पंजाब के मोहाली में भी नौकरी करता था, वहां भी वह छिप सकता था। पुलिस टीम वहां पहुंची और उसकी पुरानी पहचान के हिसाब से लोगों से जानकारियां एकत्र किया। इससे पुलिस को सफलता मिली और वह 21 मई 2021 को सईद तक पहुंच गई। सईद मोहाली की ही मानकपुर शरीफ दरगाह में शरण लिए हुए था। पुलिस टीम सईद को दबोच कर बुलंदशहर ले आई। पुलिस ने उससे पूछताछ की तो उसने पत्नी व बेटियों की हत्या करना स्वीकार कर लिया। गहनता से की गई पूछताछ में ऐसी कहानी निकलकर सामने आई कि पुलिस भी सोचने पर मजबूर हो गई। चौंकाने वाली बात यह थी कि सईद ऐसा हैवान था जिसे अपने परिवार को उजाड़ने का जरा भी अफसोस नहीं था। सईद मेहनत मजदूरी करता था। किसी तरह परिवार की गाड़ी चल रही थी। सईद की कमाई इतनी नहीं थी कि परिवार का खर्च चल सके। परिवार को सहारा मिल सके इसलिए शकीला ने भी लोगों के खेतों में काम करना शुरू कर दिया। शकीला को घर आने में देर सबेर भी हो जाती थी। यह बात सईद को पसंद नहीं थी। शकीला, मुझे इस तरह तुम्हारा काम करना पसंद नहीं है। एक दिन सईद ने अपने मन की बात पत्नी से कह दिया। यह सब मैं अपने लिए नहीं बल्कि परिवार के लिए कर रही हूँ। गांव की अन्य औरतें भी तो काम करती हैं, फिर मैं कर रही हूँ तो इसमें बुराई ही क्या है। पत्नी का जवाब सुनकर सईद देखता रह गया। शकीला की बात अपनी जगह बिल्कुल सही थी। सईद से घर के हालात छिपे नहीं थे, लेकिन उसकी परेशानी दूसरी थी। दरअसल उसके दिमाग में शक का कीड़ा घर कर गया था। वह पत्नी पर शक करने लगा था। शक ऐसा रोग है कि जिसका इलाज किसी के पास नहीं होता।
सईद का शक्की स्वभाव ज्यादा बढ़ने लगा तो परिवार में झगड़े होने लगे। जबकि शकीला ने कुछ सालों की मेहनत से कई मजदूर महिलाओं को अपने साथ जोड़ लिया था और आलू खुदाई आदि के ठेके भी लेने लगी थी। जब भी वह घर देर से आती तो सईद झगड़ा जरूर करता था। एक दिन शकीला ने सईद को समझाया भी, देखो तुम्हारे शक की कोई वजह नहीं है, तुम्हें शक करने की बीमारी हो गई है। इस उम्र में मेरे लिए क्या बिगड़ना बचा है। सईद ने उसे गहरी नजरों से घूरते हुए कहा, मैं सब जानता हूँ। तुम जैसी औरतें अपने शौहर को बहलाने के लिए इसी तरह की नौटंकियां किया करती हैं। शकीला बोली, तुम्हें तो फिक्र है नहीं, कल को बेटियां जवान हो रही हैं, कभी सोचा है कि इनकी शादियां कैसे होंगी? तुम यूं ही शक करते रहे तो ना जाने एक दिन क्या होगा। सईद अपने शक से बाहर निकलने को कतई तैयार नहीं था। समय के साथ परिवार कलह का अखाड़ा बन गया और नौबत मारपीट तक आने लगी। शकीला पति को समझाते समझाते थक चुकी थी, लेकिन उस पर कोई असर नहीं होता था। शकीला अब बेटियों को भी यदाकदा काम पर ले जाती थी। इससे परिवार में झगड़ा व मारपीट और भी ज्यादा बढ़ गया। घर में जब भी झगड़ा होता था तो बेटियां मां के साथ हो जाती थीं। एक दिन बेटी रजिया ने तो सईद का सीधे सामना किया, अब्बू तुम जो बार बार अम्मी पर तोहमत लगाते हो वह अच्छी बात नहीं है। बहुत जुल्म हो गए तुम्हारे। बेटी की बात पर सईद को ताव आ गया। माँ की तरह तुम्हारी भी जुबान चलने लगी है, कहते हुए उसने बेटी को तमाचा जड़ दिया। इससे रजिया रोते हुए बिफर गई। रोज रोज के झगड़ों से हम भी तंग आ चुके हैं, अब यदि तुमने कुछ किया तो हम पुलिस में शिकायत कर देंगे। बेटी ने कहा तो सईद नरम पड़ गया। कहते हैं कि शक इंसान को किसी भी हद तक सोचने पर मजबूर कर देता है। उस रात सईद को पूरी रात नींद नहीं आई, क्योंकि उसके दिमाग में नई बात चल चुकी थी कि बेटियां भी उसकी पत्नी की तरह हो गई हैं। वह उनके चरित्र पर भी शक कर बैठा। एक बार इस शक ने पैर जमाए तो वह दिमाग में घर करके बैठ गया। शकीला घर से बाहर जाती तो बेटियों को भी साथ ले जाती थी। सईद हमेशा शक की नज़र से देखता था और उनके वापस आने पर तानेबाजी करके उनसे झगड़ा किया करता था। लाख समझाने के बाद भी सईद का शक बढ़ता गया तो वह खोया खोया रहने लगा। खाते पीते, सोते जागते उसे दिमाग में सिर्फ शक ही चलता रहता था। शक पूरी तरह उसकी जिंदगी का हिस्सा बन चुका था। एक दिन शकीला देर शाम काम से घर वापस आई तो सईद ने घर में तूफान खड़ा कर दिया। मैं जानता हूँ तू यारों के साथ गुलछर्रे उड़ाकर आई होगी। शकीला ने जवाब दिया, तुम्हें शर्म आनी चाहिए ऐसी बात कहते हुए। वह बोला, तुम्हें गलत करते हुए शर्म नहीं आती तो मुझे बोलते हुए क्यों आएगी?
कोई एक बात तो बताओ जो मुझे गलत साबित कर दे। कम से कम लोगों से जाकर ही पूछ लो। मैं इसलिए मेहनत करती हूँ ताकि घर अच्छे से चल सके। शकीला ने समझाया। सईद ने ताना दिया, मुझे किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, मैं सब जानता हूँ। तुझे घर चलाने की फ़िक्र नहीं, यारों से मिलने की ज़्यादा होती है। पत्नी ने कहा, घर में बेटी बहू हैं, लेकिन तुम्हें इस उम्र में भी ऐसी बात करते हुए जरा भी शर्म नहीं आती। तुम बेगैरती की हदों को लांघ चुके हो। एक तो चोरी ऊपर से सीनाजोरी मुझसे जबान लड़ाती है। सबको बर्बाद कर दूँगा। सईद चीख कर बोला और शकीला को पीटना शुरू कर दिया। शकीला को उसकी बेटियों ने बचाया। बड़ी बेटी रजिया उसी समय पुलिस को फोन करना चाहती थी, लेकिन बदनामी परिवार की ही होनी थी, इसलिए शकीला ने ही उसे रोक दिया। सईद के दोनों बेटों व बहू नसरीन ने भी सईद को कई बार समझाया, लेकिन अपने सामने वह किसी की सुनने को तैयार ही नहीं होता था। पिता के गुस्सैल व झगड़ालू स्वभाव के चलते बेटों ने मां को संभल कर रहने की सलाह दिया। उधर सईद ने मन ही मन पूरे परिवार को खत्म करने की ठान लिया। दो तीन मार्च की देर रात तक सईद जागता रहा। वह बाहर घर की बैठक में सोता था। उसकी पत्नी व बेटियाँ एक कमरे में, जबकि बेटा दिलशाद व उसकी पत्नी दूसरे कमरे में सोते थे। बारह बजे के बाद का समय था, पूरे गाँव में सन्नाटा था। सईद ने हथौड़ा उठाया और चुपके से शकीला के कमरे में दाखिल हो गया। उस समय शकीला उसकी बेटियाँ रजिया, शबाना व सुल्ताना गहरी नींद में थीं। सईद ने सबसे पहले पूरी ताकत से शकीला के सिर पर हथौड़े से वार किए, उसकी चीख भी नहीं निकल सकी। सईद के शक्की स्वभाव ने उसे शैतान बना दिया था। इसके बाद उसने बेटियों के सिर पर भी ताबड़तोड़ प्रहार कर दिए। खून के रिश्तों पर शक का हथौड़ा बरसाते हुए उसके हाथ नहीं कांपे। सईद का इरादा अपनी बहू को भी खत्म करने का था। वह उसके कमरे की तरफ गया, लेकिन दरवाज़ा बंद देखकर उसने अपना इरादा टाल दिया। इसके बाद वह बैठक में आया और घर से निकल गया। अल सुबह उसने बस पकड़ी और पंजाब के मोहाली में दरगाह में खुद को गरीब मजदूर बताकर पनाह ले लिया। बहुत साल पहले वह पंजाब में नौकरी कर चुका था, इसलिए उसे अपने लिए वह सुरक्षित ठिकाना लगा। सईद को लगता था कि वह कभी पकड़ा नहीं जाएगा, लेकिन वह पुलिस के हत्थे चढ़ गया। पूछताछ के बाद पुलिस ने सईद को अदालत में पेश किया, जहाँ से उसे चौदह दिनों की न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया। सईद ने यदि अपने शक्की स्वभाव को काबू रखकर परिवार पर भरोसा करके जिंदगी जी होती तो शायद ऐसी नौबत कभी भी नहीं आती। आज की कहानी बस यही तक। अब बारी कमेंट पढ़ने की है। मीरा राय मैम ने कमेंट किया है, क्राइम चाहे कितनी भी चालाकी से किया हो, आखिर पकड़ में आ ही जाते हैं।
Very nice story sir. Ma'am आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। सिमरन कौर मैम ने कमेंट किया है, मैम आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। ज्योति लिंबू जी ने कमेंट किया है, लव फ्रॉम जर्मनी। आपकी वीडियोज हरदम अच्छे होते हैं। मैम आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। कल्पना लिंबू जी ने कमेंट किया है, मैम आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। आलिया जी ने कमेंट किया है, अपनी खुशी के लिए किसी की जान ली, लोगों को भगवान का डर नहीं है। Very nice video, God bless you always. Aliya ma'am आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। रवि कुमार जी ने कमेंट किया है, यहाँ पत्नी गलत थी, ऐसी पत्नी को डाइवोर्स देकर नया जीवन शुरू करना चाहिए था पति को। सर आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। सनी भंडारी जी ने कमेंट किया है, ग्रेट एक्सप्लेन सर। सर आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। प्रीति पटनायक जी ने कमेंट किया है, इतना भी क्या फिजिकल अट्रैक्शन होना ज़रूरी है, मैं उड़ीसा से हूँ और आपकी स्टोरी हमेशा सुनती हूँ। Thank you sir ji. Ma'am आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। कंचन पटेल जी ने कमेंट किया है, मैम आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। सिमरन सावी जी ने कमेंट किया है, very good, God bless you sir. Ma'am आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। प्रीति जी ने कमेंट किया है, बेचारी बहू, हरामी सास इसी के लायक थी। मैम आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। रूपा बिसोई जी ने कमेंट किया है, आपकी स्टोरी रोज सुनती हूँ, बहुत अच्छी होती है। भगवान आपको और तरक्की दे। गॉड ब्लेस यू मैम आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। रोशनी पटेल मैम ने कमेंट किया है, हेलो सर। सर आज साढ़े सात वाला वीडियो नहीं आया। मैम आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। मैम कल कुछ नेटवर्क इशू चल रहा था, इसलिए कल वीडियो लेट हो गया था। नेल्सो नाम की आईडी से कमेंट आया है, दोनों का दिल अच्छा था, जो दूसरे की हेल्प की सोचती थी। औरत है इसलिए कई बातें हुई, बदनाम भी हुई। अगर ये जेंट्स करता तो तारीफ ही करते सब। आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। राहुल जयकर जी ने कमेंट किया है, Rahul Jaikar Delhi nice case bro. Sir आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। महेश रस्तोगी जी ने कमेंट किया है, नजायज रिश्तों का बहुत बुरा हाल होता है। महेश रस्तोगी छपरा बिहार। सर आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। रवि जी ने कमेंट किया है, वेरी नाइस कहानी सर जी। सर आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। माला कुमारी राय जी ने कमेंट किया है, क्राइम करके कोई कभी बच नहीं सकता, पता नहीं लोग ये जानते हुए भी क्यों क्राइम करते हैं।
मैम, आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। आलोक सर ने कमेंट किया है, अपराध के लिए आदमी कितना भी दिमाग लगा ले लेकिन फिर भी पकड़ा ही जाएगा। सर, आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। मेरे कुछ भाई और बहन ऐसे भी हैं जो डेली के लिसनर हैं, हर वीडियो को देखते हैं और कमेंट करते हैं, जैसे रकीब सर, रोशन दलवई सर, आरती चौहान जी, सरिता राय जी, नादिया उम्बर लोधी जी, जफर खान जी और सभी भाई बहनों को शुक्रिया जो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करते हैं। आप लोग ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए, मैं आप लोगों के लिए रोज़ नए वीडियो लाता रहूँगा। कहानी को लास्ट तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल Crime ki kahani को सब्सक्राइब कर लीजिए। कहानी को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।